Hello students, welcome to my YouTube channel PTE Tips and Tricks by Nikhil. This session will be in Hindi language और इस सेशन के अंदर आपके जो क्वेश्चंस हैं उसका हम आंसर देने की पूरी कोशिश करेंगे। बाकी वीडियोस तो हम बनाते ही रहते हैं, हर एक टॉपिक के ऊपर tips and tricks डालते रहते हैं एज़ पर योर रिक्वायरमेंट, ताकि हमारे जो स्टूडेंट्स हमारे को यूट्यूब के ऊपर देख रहे हैं, इतना विश्वास कर रहे हैं, हमारे ऊपर प्यार कर रहे हैं, उनको अच्छे से हम गाइडेंस दे सकें। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि आपके जो कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं उसके ऊपर हम वीडियोस नहीं बना पाते टाइम शॉर्टेज होने की वजह से। तो आज का ये सेशन जो आपने कमेंट किए हुए हैं हमारी वीडियो के ऊपर, अलग-अलग वीडियोस के ऊपर, उसके ऊपर रहेगा और बहुत सारे बच्चों के जो डाउट हैं वो क्लियर हो जाएंगे। पूरा वीडियो देखना क्योंकि सारे डाउट जो होते हैं वो कॉमन ही होते हैं एक्चुअली में। तो फर्स्ट डाउट, डाउट नहीं कहूँगा, सरोज कंबोज जी ने मैसेज किया है। बाकी सभी सब्सक्राइबर्स को जो हमारी वीडियो देखते हैं, कमेंट करते हैं, उसके लिए thank you so much. और अगर आप मेरे चैनल के ऊपर नए आए हो, लाइक कर लो, शेयर कर लो, सब्सक्राइब कर लो, आगे जाके आपको ही बेनिफिट होगा ही होगा। Okay, so first comment is Saroj Kamboj जो कि लिखते हैं, thank you sir for motivational videos, thank you so much. Shubham have, hello sir, help me summarise written text. Summarise written text में गाइस फाइव टू सेवेंटी फाइव वर्ड्स के में लिखना होता है, एक ही फुल स्टॉप का इस्तेमाल करना होता है। Try to write your summarise written text between fifty to seventy words, right. और कनेक्टर का इस्तेमाल अच्छे से करिए, स्पेलिंग मिस्टेक ना हो। बच्चे प्रूफ रीडिंग नहीं करते हैं, आपको प्रूफ रीडिंग करनी चाहिए। राइटिंग का कोई भी टास्क हो जरूर बेनिफिट होगा, आपके अच्छे स्कोर्स आएंगे। R two H Aman gaming, इन्होंने मैसेज किया है मेरी इस वीडियो के ऊपर, why scores speaking scores are low, why not recording. Sir my test on Tuesday, any tips for first test, my mock test में गुड स्कोर्स आते हैं, I am practice on A P uni and language academy. Right now what is the situation actually कि बच्चे क्या करते हैं कि मॉक टेस्ट को अपना रियल एग्जाम समझ बैठते हैं। देखो गाइस, मॉक टेस्ट में आपके अच्छे स्कोर्स आए चाहे ना आए, मॉक टेस्ट में अच्छे स्कोर आए चाहे ना आए, हमें अगर अपने कंसेप्ट को क्लियर करना है तो आपको एक टीचर की ज़रूरत पड़ती है। यूट्यूब के ऊपर वीडियोस भी पड़ी हुई हैं, कई बच्चे तो बिना कोचिंग लिए भी अच्छे स्कोर्स ले लेते हैं, लेकिन हर एक का लेवल अलग अलग होता है। तो अगर आपका फर्स्ट एग्जाम है, टाइम मैनेजमेंट का ध्यान रखिए। स्पीकिंग में जब भी कंप्लीट करते हो नेक्स्ट बटन के ऊपर क्लिक करो, राइटिंग में प्रूफ रीडिंग करो, रीडिंग में time management is very important. Reorder paragraph and fill the blank जो रीडिंग वाले हैं उसके ऊपर टू मिनट्स ईच क्वेश्चन के ऊपर लगाइए, उसके अंदर सॉल्व करना है। And for reading and writing fill the blank you have to spend only two and half minute maximum और less than two and half. Okay, तो इतना ऑटो ऑटो कैड शॉर्ट इतना डिफिकल्ट नहीं आता, रीड अलाउड टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। इन्होंने मैसेज किया है PTE speaking read aloud tips and tricks के ऊपर। देखो जो क्वेश्चन की लेंथ होती है रीड अलाउड जरूरी नहीं है कि आपको डिफिकल्टी आए, बिल्कुल सही बात है, लेकिन कई बार क्या होता है हर एक बच्चे का अपना अपना लेवल होता है। अगर आपका लेवल ही सही नहीं है, रुक रुक कर बोलोगे, घर में बैठ के अपने आप को जज नहीं कर पा रहे हो, तो आपको वो भी मुश्किल लगता है, राइट। तो प्रैक्टिस इज़ टोटली डिपेंड कि आप उसको कितने आवर्स लगा रहे हो, और ये भी ज़रूरी नहीं है कि कितने आवर्स लगाओगे उतने अच्छे नंबर आएंगे। ऐसा होने लग गया सभी के 90 ना आ जाएं। बच्चे अक्सर मुझे पूछते हैं कितने आवर्स लगाएं। आवर्स की बात नहीं होती है, बात होती है कि आपको कितनी देर में समझ आ रहा है। माही शर्मा, हेलो सर, मैं फोर्थ अटैम्प्ट दे चुकी चुकी हाँ, मेरी हेल्प कर दो, मैनू समझ नहीं आ रही मैं कित्थे लैक कर रही हाँ। देखो माही, अब आपने कोई स्कोर कार्ड वगैरह तो शो नहीं किया है, मैं कैसे आपको बता सकता हूँ कि किस में प्रॉब्लम है। हर एक मॉड्यूल में ना क्या होता है कि सारे मॉड्यूल आपस में लिंक्ड होते हैं, तो हम किसी को ये नहीं कह सकते कि आपको इसमें प्रॉब्लम है, इसमें ज़्यादा प्रॉब्लम है। अब मान लीजिए for example you are targeting 50 each, okay, so you are getting 56 in speaking, reading 49, listening 52 and writing 58. You will think my writing is good, my speaking is good, I have problem only in, only in the reading section, but it is not true. All modules are interlinked with each other. Reading के स्कोर स्पीकिंग में भी होते हैं, समराइज टेक्स्ट में भी होते हैं। अब 49 उसमें आए हैं, इसकी क्या गारंटी है कि अगली बार भी आपके ज़्यादा आ जाएंगे? और इसकी भी कोई गारंटी नहीं है जिसमें आपने राइटिंग में 58 लिए हैं अगली बार भी 58 आ जाएंगे। अगर आपके आए होते हैं 70 75 हर बार ऐसे ही आ रहे हैं तो आपको उस टॉपिक में प्रॉब्लम नहीं है, उस मॉड्यूल में प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर आपका बिल्कुल क्लोज है टारगेट से तो आप ये मत सोचिए, प्रॉब्लम सभी में है। मनदीप कौर ने मैसेज किया है, सर मैंने प्रैक्टिस टाइम था नियर अबाउट 65 on they, but in real exam 47 ही आए, so what I should do? Mandeep, this is happening not only in your case, many students are also struggling to get 65. 65 each is a target. कईयों के लिए 50 ईच भी बहुत टारगेट है। मेरे पास कई ऐसे स्टूडेंट आते हैं ऑस्ट्रेलिया में, टेम्परेरी रेजिडेंसी जिसको हम 485 वीज़ा कहते हैं, उसके लिए 6 ओवरऑल की ज़रूरत होती है, 50 ओवरऑल की, तो भी बच्चे नहीं ले पाते।
तो भी आपके केस में भी ऐसा ही है, 47 आए आपके, ठीक है। 65 ईच इज़ अ टारगेट। आपको मैं ये रिकमेंड करता हूँ, आप हमारे से कंसर्न कर सकते हैं, अपना स्कोर कार्ड हमारे को सेंड कर दीजिए। मैं नंबर आपकी आंखों के सामने शेयर कर रहा हूँ अभी थोड़ी देर में, तो आप उसको करिए कंसर्न, तभी आपको बेनिफिट होगा। अदरवाइज ढूंढते रहोगे कि गलती कहाँ पर है, पता नहीं लगेगा, घर में बैठ के आपको नहीं पता लगेगा। Jyoti Sharma, good explain, very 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 nice information, thank you so much. Register ही नहीं होता वेबसाइट पे, हो रहा है कई बार बहुत सारे स्टूडेंट्स इकट्ठे ज्वाइन करते हैं तो प्रॉब्लम हो जाती है। रियल एग्जाम में one line read aloud working और नॉट सर, देखो मैंने कभी यूज़ नहीं की है, लेकिन कुछ बच्चे कर रहे हैं, उनके अच्छे स्कोर्स आ रहे हैं, बाकी मैं नहीं यूज़ नहीं की है। अगर उनके स्कोर आ रहे हैं तो मतलब वो सही है। बेस्ट इंफॉर्मेशन साहिल गुज्जर जी ने भेजा है मेरे को heart, thank you so much. और नेक्स्ट आता है Sushil Kumar ji, I like, okay सब सही है, हाउ टू इम्प्रूव स्पेलिंग ठीक है सर। रीडिंग और लिसनिंग दोनों में दिक्कत आ रही है। अब रीडिंग और लिसनिंग दोनों में अगर दिक्कत आ रही है तो अब देखिए कि लिसनिंग के स्कोर्स और रिपीट सेंटेंस रीटर लेक्चर में भी दिक्कत है, और कई बार वो सही हो जाते हैं, आपका राइट फ्रॉम डिक्टेशन ना सही हुआ हो, फिर ये भी गलती हो सकती है। और नेक्स्ट आता है हमारे पास रीडिंग। रीडिंग को जितना मर्जी इंप्रूव कर लो, होने नहीं वाली। एंड दिन तक आपको रीडिंग में इंप्रूवमेंट नहीं दिखाई देगी। अगर आपके घर में बैठ के 5 में से 2 3 4 2 3 4 ऐसे सही हो रहे हैं तो आपका रीडिंग सही हो सकता है। और ये भी ज़रूरी नहीं होता कि रियल एग्ज़ाम में आपके, अगर मान लो पेपर में आप मॉक टेस्ट में अच्छा स्कोर हासिल नहीं कर रहे हो तो आपके रियल एग्ज़ाम में भी नहीं आएंगे, ऐसा नहीं होता है, कोई कंपल्शन नहीं होती है, वो डिपेंड करता है आपकी परफॉर्मेंस क्या है। अब कई बंदे मॉक टेस्ट में अच्छा स्कोर हासिल कर लेते हैं लेकिन रियल एग्ज़ाम में उनके आते नहीं हैं, और कईयों के मॉक टेस्ट में अच्छे नहीं आते, रियल एग्ज़ाम में आ जाते हैं। तो हर एक बच्चे का ना अलग अलग लेवल होता है गाइस। हम अपने आप को ना कंपेयर करने लग जाते हैं बाकियों के साथ, that is not good. Do not compare yourself. आपका अलग है लेवल है, उस बच्चे का अलग है। कई बार आपने देखा होगा कि किसी की English अच्छी नहीं है, उसके अच्छे स्कोर आ गए, और आपने इतनी मेहनत की, आपके अच्छे स्कोर नहीं आए। वजह क्या है कि आपको अच्छी गाइडेंस नहीं मिल रही, या गाइडेंस तो मिल रही है, आप अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहे। हम कभी भी अपनी गलती नहीं मानते, मैं अक्सर कहता हूँ, हम टीचर को कहते हैं आपने अच्छा नहीं पढ़ाया, हम यही सोचने रहते हैं हमारे टीचर ने अच्छा नहीं पढ़ाया, हम टेम्पलेट चेंज कर लें। अरे भाई ये तो सोचो क्या आपने रियल एग्जाम में परफॉर्म किया, अपनी गलती मत छुपाओ। अगर आप भी स्ट्रगल कर रहे हैं, बार बार पेपर दे रहे हैं, सामने दिए गए नंबर के ऊपर कॉल करो, व्हाट्सअप करो, अपना स्कोर कार्ड हमें शेयर करो, हम आपको बताएंगे गलती क्या है और कितने टाइम की ज़रूरत है आपको। बार बार टाइम और पैसा वेस्ट करने के बजाय ना, रियल एग्जाम में 14,700 फीस है, कूपन के साथ आपको फिर भी डिस्काउंट मिलेगा, लेकिन पैसे तो वेस्ट हो रहे हैं ना। सो बार बार प्रॉब्लम को राइज करने के बजाय ना प्रॉब्लम को ख़त्म ही कर दो और जुड़ जाओ हमारे उन स्टूडेंट्स के साथ जिन्होंने अभी तक अच्छे स्कोर ले लिए हैं कम समय में। मिलते हैं अगली वीडियो में, और अगर आपको कोचिंग चाहिए सामने दिए गए नंबर के ऊपर कॉल करिए, व्हाट्सअप करिए। Hindi, English, Punjabi तीनों लैंग्वेजेस में हम कोचिंग देते हैं और आपके टाइम के अकॉर्डिंग दुनिया के किसी भी कोने में हो, काम में बिजी हो, हाउस वाइफ हो, जॉब पे जाना है, कम समय है, कोई दिक्कत नहीं। 17 आवर्स कोचिंग चलती है हमारी, 17 आवर्स। आपका भी टाइम हम सेट करेंगे। Bye bye. बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हमारे पास आए जिनकी English बिल्कुल वीक थी, लेकिन उन्होंने भी हमारी ट्रिक्स के ज़रिए अच्छे स्कोर्स हासिल किए हैं।
सर ये मेरा फर्स्ट टाइम ही था। आपने मुझे कोचिंग दी, बहुत बढ़िया। उसके जो templates है, ट्रिक्स है, वो बहुत अच्छे है।
आपने वो कोचिंग दी थी आप, तो फिर लगने लगा था कि भाई हाँ हो सकता है, अभी आ सकते हैं मार्क्स।
हाँ, हाँ।
सर बारह या तेरह दिन की सर।
12 या 13 दिन में आपने 7 ईच हासिल कर लिए।
ਤੁਹਾਡਾ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਮੈਨੂੰ ਵਧੀਆ ਲੱਗਿਆ। ਹਾਂਜੀ, ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਸਰ templates ਦਿੱਤੇ ਸੀਗੇ ਸਰ, ਉਹੀ ਕਾਫੀ ਹੈਲਪ ਕੀਤੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ।
मतलब
I should say only one week, like five days, not even one week, five days.
1 week, yes, approximately 1 yes.
Like so finally I got my score.
सर सबको बता रखा है कि भाई मेरे मार्क्स वहां से आए तो आपके भी वहां से जरूर आए।
अच्छे स्कोर्स के साथ PTE का एग्ज़ाम पास करना चाहते हैं तो सामने दिए गए नंबर के ऊपर आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं।